Hello Classics, देख़े बीटा, चेप्टर फर्स्ट हम लोग कर रहे थे, आज उसको हम फिनिस करेंगे, फिर उसके नेक्स क्लास में उसके एकसराइस के कोर्येंगे एंफिड बेविल स्टार्ड न्यु चेप्टर, ऊके? तो पहले आज ये चेप्टर फर्स्ट फिनिस करते हैं समझ के क्या क्या करना है next heading आप जो बेटा है जहां तक मैंने आपको बताया था उसके बाद जो next heading है next heading है what do animals what do animals eat मतलब जानवर क्या खाते हैं तो हम ने कई जानवर देखे भी है जैसे बिल्ली हो गई वो चुए खाती है, दूद भी पीती है, मतलब कुट्ते हो गए, वो different type के items वो खाते हैं, या different animals different type के, जैसे गिलहरी होगी, वो कुछ और खाती है, तो अलग-अलग animals, अलग-अलग चीजों को, अलग-अलग foods को खाते हैं, यह होता है अलग-अलग animals में, ठीक है ना, तो इसी से regarding, इसी what do animals eat में, मैंने बताया कि कुछ, मतलब animals जो होते हैं, अलग-अलग animals, अलग-अलग food खाते हैं, उसी के according, regarding एक activity आपको चैप्टर में दी होई, activity 6, activity 6 में करना कि आपको एक table बनाना है, एक table बनाना ध्यान से जखो क्या करना है, activity 6 में, यह what do animals eat से रिलेटेड़ है कि यह जानवर क्या खाते हैं, एक table इस टाइप कर बनाना है, ठीक है ना, लेफ्ट साइड रहेगा, name of the animals, मतलब कौन सा जानवर है, और second में रहेगा, food the animal eats, मतलब है, इस साइड लेफ्ट साइड आपको कौन सा जानवर है, और राइट साइड क्या खाता ही लिखना, जैसे आपकी बुक में दिया है पहला एक्जामपल दिया है, बफैलो, भैस क्या-क्या खाती है, उसमें इसने दे रखा है कि ग्रास, घंस खाती है, ठीक है न, ओयल केक, ठीक है, ग्रेन्स, कुछ दाने भी मतलब, अनाच के दाने भी खाती है, एक वर्ड, अच्छा इसका हमको मत सबस्क्राइब बताएंगी एक वर्ड लिखा हुआ है एक वाई है इसका मतलब किया है फैलो यह भी खाती है अगला है इसका बताना जो इसको भी आता है बताएंगा इसका मतलब फिर मैं अगली वाली क्लास्टा नेक्सट है cat cat क्या क्या खाती इसमें देखो दे रखा है small animals small animals जैसे सबसे अच्छा example तो चुहे small animals birds चोटे अगर birds है उनको भी खाती अच्छा हाँ दूध घर का दूध पी जाती है तो यह एक एक example है मतलब एक example है कि कौन क्या मलब कौन से जानवर क्या खाते है अब इसी तरह आपको टेबल बनाते जाना अब इसमें और दे क्या क्या रखा है यहां यहां लिक दे रहा हूं यह आपको अपने मन से करना नहीं तो फिर नेक्स क्लास में I will explain जानवर मैं क्यों लिख ला इसके बाद red दे रखा है lion दे रखा है ऐसे बनाते जाना नीचे लिखते जाना और उसके सामने खाना मैं ऐसे बस बता रहा हूँ कि कौन कौन से जाना में लाइन है tiger है spider है यह search करके आपको लिखना है ठीक है ना हाउस लिजार्ड काव हुमन बिंग मतलब हम लोग हम लोग भी एक अनिमल है पता है कि नहीं वियर टाइप अफ एनिमल हुमन बिंग्स ठीक है ना butterfly crow and एक और option दिया कि अगर मलब आपको कुछ और animal कुछ और अदर से बना हुआ है कि कुछ और animal लग या कुछ और आपको मिलता है तो उसके बारे में भी आप कि यह कौन सा food खाता है अलग अलग ऐसे ही लिख देना ठीक है ना यह activity आपकी six थी ठीक है बात सुन में यह activity आपकी six थी